हेलो फ्रेंग्स वेलकम टो ग्रीट समेशर्ज आज की इस क्लास में मैं एक्स्प्लीन करने जा रहा हूँ सेलेक्शन सौर्ट और इस वीडियो में में सेलेक्शन सौर्ट से रेलेटिड सारे इंपॉर्टन पॉइंट करेंगे जो आपके competitive exams, even आपके college and university exams, even interviews में भी आपके लिए बहुत ज़्यादा beneficial होंगे तो guys फड़ा बटसी वीडियो को like कर दें, channel को subscribe करें, अगर अभी तक आपने नहीं किया and press the bell button ताकि आपको सारी latest notifications मिलती ने तो selection sort से चाहिए हम best case की बात करें, worst case की stability, in place, each and every point जो है वो हम एक एक करके discuss करेंगे चलिए, सबसे पहले यहाँ पर आता है selection sort का यह मिर पास यहाँ पर algorithm हाँ और यह pseudo code है पहले मैं आपको साथ साथ example के तौर पर बताता हूँ, कि let's say मुझे कोई array दिया हुआ है, randomly elements उसमें पढ़े है selection sort का simple सा procedure है, वो क्या करता है, कि जो सबसे minimum element है ना, उसको पहली position पे ले कि आता है इसको बोलते हैं एक pass, एक turn में, एक turn में क्या करता है, वो सबसे पहले element को, मतलब सबसे minimum element को पहले position पे ले आता है दूसरे pass में क्या करता है, जो second minimum है उसको second पे, तीसरे pass में third को third पे, इस तरीके से वो ascending order में क्या करता रहता है sort करता रहता है तो देखो यहाँ पर हम start करते हैं let's say यह मेरे को array दिया हुआ 40, 20 यह सारे मेरे पास elements है i is equal to 1 to n minus 1 i मेरा जो है वो इस position पर है i is equal to 1 to n minus 1 यहाँ तक चलेगा क्यों क्योंकि अगर n minus 1 element sort होगे तो last वाला तो automatically sort ही हो जाएगा अब यहाँ पर min is equal to i सबसे पहले हमने क्या करना है हमने यहाँ पर variable ले लिया min और उसमें क्या डाल दिया i मतलब कहने का यह देखो a of i की value हमने कहां डाल दी a of i की value हमने x ले लो कोई भी ले लो हमने simply min ले लिया और उसमें हमने 40 डाल दिया मतलब मैंने माल लिया कि मेरा minimum element कौन से है 40 पहले element को minimum मना लिया अब i की जो value है वहीं से हमने j start कर दिया मतलब j भी यहीं पर point कर रहा है आप देखो internal loop कैसे काम कर रहा है तो internal loop जो है वो बड़ा important है i plus 1 से n तक चलेगा मतलब i की value क्या है 1 1 plus 1 क्या हो गया 2 यानि j जो है यहां से लेके last nth element तक चलेगा और वो करेगा क्या वो check करेगा कि क्या a of j less than minimum element है या नहीं मतलब देखो 20 next element को उन से 20 तो क्या 20 less than min है 20 less than 40 है yes 20 less than 40 है तो इस case में हम क्या करेंगे a of j को min में डाल देंगे a of j को क्या कर दी है हमने min में डाल दिया मतलब मेरा min क्यों बन गया अब 20 min बन गया getting the point हो no 20 मेरा क्या बन गया अब min बन गया next देखो 60 यह भी loop में चलता जा रहा है next कौन से 60 60 देखो क्या 60 मेरा less than min कौन से मेरा 20 क्या 60 less than 20 है 60 less than 20 नहीं है तो next element देखो 10 क्या 10 less than 20 है yes तो यानि अब मेरा min फिर change हो गया min मेरा कौन सा a of j कौन सा था 10 तो 10 मेरा मैंने कहां डाल दिया x में डाल दिया मतलब min में डाल दिया तो मेरा min क्या था 20 अब क्या हो गया 10 next 50 क्या 50 less than 10 है 30 less than 10 है नहीं तो यानि यह पूरा यह पूरा का पूरा यहां तक चल गया यह हमने पूरा का पूरा यहां तक चलाया इसमें जो यह पूरा loop internally चलाया i प्लस 1 से लेके n तक उसमें हमने किया क्या पूरे array में सबसे minimum element को find out कर दिया और उसको replace कर दिया अब करना क्या है अब simply last में आपको swap करना है क्या swap करना है कि आपने सबसे पहले i की value क्या ली थी 1 ली थी तो इस position को मतलब इस position पे आप क्या डाल दो minimum element कौन सा minimum element 10 तो 10 आप यहां पे डाल दो और 40 कहां चला जाएगा 40 कहां चला गया 10 वाली position पे swap कर दिया और 10 कहां चला गया 1st position पे आ गया इसको बोलते है 1st pass तो यानि 1st pass में आपका सबसे minimum element जो है न वो आपका पहली position पे पहुँच गया तो यानि अब array किस तरीके से देखेगा array आपका बन गया यानि 10 20, 60 40, 50 30 यह बोलते हैं 1st pass 1st pass के बाद ही आपका अंसर आ गया अब देखो i is equal to 1 वाली तो होगी अब i is equal to 2 से start करेंगे 2 से लेके n-1 मतला अब यहाँ पे मेरा i आ गया और min में मैंने क्या डाल दिया min में मैंने 20 डाल दिया अब देखो next element 20 greater than 60 greater than 20 and 9 next 40 greater than no 50 greater than no 30 greater than no तो यानि अब मेरा यहाँ पे यह देखो index of minimum not equal to 1 but index of minimum तो मेरा यहाँ पे equality है जो मेरा हमने लिया था i के value वही मेरा यहाँ पे minimum आ रहा है तो इस case में आपको कोई swap करने की जूरती नहीं मतलब 20 अपनी right position पे है फिर आपने ऐसी क्या करना है next element 60 आ गया तो यानि second pass के बाद यह position same ही रहेगी array आपका same रहेगा third pass में क्या होगा आपने अब जो है i के value यहाँ से start की min में आपने क्या डाल दिया 60 डाल दिया तो next element देखो 40 less है तो min आपका change होगा 40 next देखो 50 है तो min आपका change होगा 50 next है 30 तो min आपका क्या होगा 30 getting the order min आपका क्या होगा 30 अब सारा आपने nth element तक check कर लिया अब आपको क्या करना है again आपको swap करना है मतलब यह जो 30 वाली position पे 60 चला जाएगा और 60 वाली position पे 30 आ गया तो देखो third pass के बाद पहले तीन element आपके sorted इस तरीके से fourth pass में next fifth pass में next इस तरीके से fifth pass के बाद सारे के सारे element अपनी right position पे पहुँच जाएंगे और array आपका sort हो जाएगा तो यह इस तरीके से selection sort काम करता है बस हमेशा याद रखना पहले element को आप minimum आलो सारे बाकी के element से check करो अगर next element छोटा है तो आप min को change कर दो इस तरीके से करते जाओ बिल्कुल जब सारा check कर लिया array पूरा का पूरा check कर लिया तो पहले element से आप swap कर दो जो बिल्कुल minimum वाला element था उस position पे आप पहले element को ले आओ और पहली position पे आप जो minimum element था उसको ले आओ ये first pass है इस तरीके से आपको करते जाना अब देखो अगर हम बात करें इसकी time complexity की तो time complexity में पहले हम बात करते है best case तो best case में देखो best case कहों से होता है assigning order 10, 20, 30, 40, 50, 60 तरीके से array already sorted है तो देखो यहाँ पे हमने यहाँ पे i की value जो है 1 और यहाँ पे minimum हमने माल लिया 10 तो देखो यहाँ पे compare आप कर रहे हो इसको compare करोगे next element को compare करोगे 10 से next को compare करोगे 10 से next को compare करोगे तो यानि आप कितने comparison करते जा रहे हो आप पहली position पे 10 के साथ कितने compare कर रहे हो एक तरह से n-1 compare कर रहे हो 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus up to n minus 1 यानि n into n minus 1 divided by 2 which is order of n square क्योंकि n square dominant term है तो यानि आपके comparison कितने है comparison के case में order of n square complexity हागी best case में भी order of n square आ रही है that's why selection sort is not आप कहाज़कों इसको हम priority से लिए नहीं देते हैं क्योंकि best case में भी order of n square दे रहा है और insertion sort दे रहा था order of n अगर आप से पूछले swap कि swap कितने लगेंगे तो देखो swap इस case में नहीं होगा क्यों क्योंकि already element sorted position पे है although जब आप सारों को compare करोगे तो minimum जो है याँ पे swapping आपके होगे नहीं क्योंकि सारे element अपनी right position पे है तो best case में swapping के complexity order of 1 लेकिन comparison की order of n square तो आपको overall maximum लिखनी होती है that is the order of n square तो याद रखना this is the best case then हम बात करते है worst case तो worst case में क्यों से हमारा descending order तो worst case में देखो पहले आपने minimum बना दिया 60 अब वही 50 को compare करोगे 60 के साथ और swap भी करोगे ठीक है ना swap अभी यहाँ पर नहीं करोगे मतलब simply आप minimum के साथ इसको क्या कर दिया change कर दिया फिर आपने compare किया 40 बन गया फिर minimum 30 बन गया फिर minimum 20 बन गया फिर minimum 10 बन गया और finally आप एक swap करोगे 10 यहाँ आजाएगा और 60 आपका यहाँ जाएगा ठीक है next time क्या होगा next time मैं 50 से start करोगे यानि पहली बार आपके n-1 आपके कितने compare हुए आपके n-1 comparison हुए और एक swap हुआ दूसरी बार क्या होगा जब आप 50 से start करोगे मैं pen change कर देता हूँ color उसका 50 से start किया तो मिन आपका क्या है 50 ठेक है और element अब आपके क्या बनगे 10, 50, 40, 30, 20, 60 यह first pass के बाद 10 तो अपनी position पे पहुंच गया अब आपने मिन में क्या डाल दिया 50 अब next element को उनसे 40 फिर 30, फिर 20 और 60 तो यानि आपका जो minimum क्या बनगे 20 अब आप क्या करोगे 20 को यहाँ पे डालोगे और 50 को यहाँ पे यानि again swap कितना हुआ आपका 1 और आपके जो comparison कितने हुए n-2 यानि फिर भाई बन गया n-1 पहले comparison फिर n-2, फिर n-3, n-4 up to 0 तो यानि आपका n into n-1 divided by 2 which is order of n square time complexity क्योंकि comparison n-square है और swap की बात करें तो हर बार हर pass में आप एक-एक swap कर रहे हो जैसे हमने पहले pass में 60 को 10 से किया था दूसरे में 50 को 20 से किया था तो यानि order of n आपकी swapping complexity order of n-square आपकी comparison तो दोनों में से बड़ी value कौन सी n-square तो यानि worst case में order of n-square तो अगर हम बात करें तीनों case की तो worst case में ही देखो मैंने आपको proof करके दिखाया n-square order of n-swap best case में n-square complexity ही है लेकिन swap order of 1 है लेकिन आपको n-square ही लिखनी है जब भी आपको पूछें और ऐसी average case बात करें तो average case और worst case में से हमारी complexity जो है वो space complexity order of n नहीं होती order of 1 बनती है अन तब बनती है जब similar size का array एक नया लेते है extra लेते हैं लेकिन हमें यहाँ पर जूरत नहीं है वही given array में आप सारे के सारे changes कर सकते हो अगर हम बात करें stable की तो यह stable नहीं है selection sort is not stable stable का मतलब क्या होता है मैंने insertion sort में बताया था अगर similar elements है उनकी position उनकी relative position change हो जाती है means वो stable नहीं है जैसे मैं आपको एक simple से example से बताता हूँ 5,2,3,5,1 जहीं मैंने आपको example उसमें भी दिया था 5A और let's say 5B अगर 5A और 5B देखो 5A इधर आए 5B इधर आए कि अगर यह change हो जाते हैं 5B इधर आजाए 5A मतलब same element distinct की बात नहीं कर रहा है non distinct element मतलब आपके जो यहाँ पर similar element की अगर position change हो जाती है means इसको हम बोलते है unstable तो यहाँ पर देखो 5A आपने लिया इसको आप compare करोगे 2 से तो 2 minimum बन जाएगा पहले आपने minimum में क्या डाल दिया 5A फिर आपने 2 बन जाएगा फिर 3 बन जाएगा फिर 5B बन जाएगा फिर 1 बन जाएगा तो आप क्या करोगे 1 को यहाँ ले आओगे और 5A को यहाँ ले आओगे तो देखो क्या बना 1 को आप पहली position पे ले आएए और 5A को यहाँ ले आए तो देखो 5B आपका अब left में हो गया 5A right में हो गया पहले जब आपने start किया तो 5A left में था तो अगर relative order change हो रहा means it is a unstable तो अगर आपको exam में कहीं भी पूछ ले आप इसको बोलोगे it is a it is not a stable it is not stable algorithm हाँ इसको stable कर सकते हैं code में आप change कर सकते हो but by default it is not a stable algorithm but yet yes it is a in place thank you